Good afternoon everyone. We are doing congruence of triangles. हम triangles का congruence कर रहे हैं and in previous class we studied about the two criterias. Those are triple S, side, side and side, and SAS, side, angle and side criteria. It means कि अगर हमें किसी ट्रायंगल के पूरे सिक्स मेजर्स नहीं भी दिए होंगे, ओनली थ्री मेजर्स दिए हैं, तो हम उस ट्रायंगल का एग्जैक्टली कॉन्ग्रुएंसी बता सकते हैं कि वो ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट है या नहीं है। या फिर सिंपल सी बात है कि अगर मुझे कोई एक ट्रायंगल गिवन है, उसकी मुझे एंगल्स गिवन नहीं है, एंगल्स मुझे नहीं पता, कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है एंगल के बारे में, बट मुझे पता है उसकी ऑल द थ्री साइड्स, तो क्या मैं उसके जैसा ट्रायंगल, मतलब उसकी सेम शेप और सेम साइज का ट्रायंगल बना सकती हूँ या नहीं बना सकती हूँ? यस, वी कैन ड्रॉ। तो हम क्या करेंगे, आज हम ये activity करेंगे जिसमें हम क्या करेंगे, इस ट्रायंग, ये ट्रायंगल हमारे पास है, इसके हमें एंगल्स नहीं पता है, साइड्स पता है, हम साइड्स को मेजर करेंगे because हमने कोई भी रैंडम एक ट्रायंगल बना दिया है, ये मैंने रैंडम सा बना दिया, कुछ भी स्केल से कोई भी ट्रायंगल बना दिया। उसके बाद हम इसकी साइड्स को पता करेंगे कि इसकी साइड्स हैं कितनी, और इन थ्री साइड्स को लेकर without knowing the angles, angles नहीं पता है, सिर्फ साइड्स को लेंगे और एक नया ट्रायंगल ड्रॉ करेंगे और फिर हम चेक करेंगे कि क्या वो ट्रायंगल इस ट्रायंगल के कॉन्ग्रुएंट है या नहीं है। Let's start this activity. So मैंने ये ट्रायंगल रखा है और स्केल मैंने इसके ऊपर रखा है। I will measure the sides one by one. मैं एक एक करके सारी साइड्स को मेजर करूंगी। सबसे पहले मेरी ये जो ये वाली साइड है दैट इज़ अप्रॉक्सीमेटली ज़ीरो से अगर मैं मेजर करती हूँ सो इट इज़ टेन, टेन के बाद one small line, second small line, so we can say it is approximately ten point two और थ्री तक भी जा रही है, ठीक है, थर्ड स्मॉल लाइन तक, तो we can say it is ten point three. तो हमने इसका मेजर जो है वो इस पे लिख दिया है, that is ten point three centimetre, ठीक है। You can first of all paste and आप अपनी शीट पे लिख सकते हो टेन पॉइंट थ्री सेंटीमीटर, और थोड़ा अच्छे से, because it is activity, तो आपको अपनी फाइल को थोड़ा सा अट्रैक्टिव बनाना है, अच्छे से प्रिपेयर करना है। सेकेंड जो साइड है that is again अगर मैं मेजर करती हूँ so it is approximately thirteen, thirteen तक जा रहा है, वन, वन is behind, तो we can say it is basically twelve point nine, और चलो let's take it as twelve point nine. So ये हमारा हो गया ट्वेल्व पॉइंट नाइन सेंटीमीटर।
Now coming to the third side. अब थर्ड साइड कितनी है, let's measure it this also. अगर हम मेजर करें इसको तो ये हमारा जो है that is coming to approximately fourteen, fourteen तक जा रहा है, तो हमने इसको लिख दिया है 14 सेंटीमीटर। अब हमें ऑल द थ्री साइड्स पता चल गई हैं, एंगल्स का कुछ नहीं पता है, हमें सिर्फ यही थ्री साइड्स लेकर एक और ट्रायंगल ड्रॉ करना है। So let's draw that triangle. So this is my scale. Pencil से ड्रॉ करेंगे हम। सबसे पहले 14 सेंटीमीटर जो जो हमारा मेजरमेंट था आप नोट करोगे और एक एक करके कोई भी एक साइड को पहले ड्रॉ कर सकते हो। तो आपने सबसे पहले क्या करा, 14 से स्टार्ट किया एंड 0 से स्टार्ट करके बेसिकली 14 तक जाओगे तो आप एक लाइन यहाँ पे, एक साइड यहाँ पे ड्रॉ करोगे, ठीक है। I will draw all the sides. So I have drawn this triangle. मैंने ये ट्रायंगल ड्रॉ कर दिया है। आप इस ट्रायंगल को कैसे ड्रॉ कर सकते हो, 14 सेंटीमीटर की मैंने लाइन ड्रॉ कर दी थी, उसके किसी भी एक कॉर्नर से मैंने क्या किया, ये ट्वेल्व सेंटी, 12.9 सेंटीमीटर की साइड जो है इतना कंपास खोला और इधर से एक ऐसे करके पेंसिल से आर्क लगाई आगे तक पूरा। सिमिलरली 10 का मैंने ओपन किया तो यहाँ से मैंने आर्क लगाई और ये जो दोनों आर्क्स मेरी यहाँ पे मिल रही थी, दोनों आर्क्स इस पॉइंट पर मिल रही थी, तो ये पॉइंट मेरा थर्ड पॉइंट हो रहा और मैंने इनको ज्वाइन कर दिया। So I got my triangle, ठीक है। मुझे ये ट्रायंगल मिल गया है। आपको ध्यान से देखना है, समझ में नहीं आए तो वीडियो रिवाइंड कीजिए कैसे किया, लाइन को ड्रॉ किया मैंने। यहाँ पे 12 सेंटीमीटर की मैंने एक कंपास खोल दी, ठीक है, ओपन करी इतना ऐसे करके मैंने ओपन करी जितना भी सेंटीमीटर का मुझे चाहिए था कंपास। ओपन करने के बाद मैंने उसको यहाँ पे आर्क लगा दी। सिमिलरली जब मैंने इधर से ओपन किया तो मैंने इधर से आर्क लगा दी। अब जो है मुझे आर्क, दोनों आर्क्स यहाँ पे कट हुई तो मैंने ये ट्रायंगल ड्रॉ करा। अब मैं इसको कट करूँगी। So my triangles are prepared now. मैंने ये दूसरा ट्रायंगल भी ड्रॉ कर दिया है सिर्फ साइड्स को जान के, है ना, मेरे को एंगल नहीं पता था। अब अगर मैं इसको ओवरलैप करने की कोशिश करूँगी इन दोनों ट्रायंगल्स को कि तो मैं क्या देखती हूँ कि yes they are exactly overlapping each other. ये दोनों बिल्कुल, मैं अगर इसको सही से पकड़ूँ तो ये बिल्कुल एक दूसरे को ओवरलैप कर रहे हैं। अगर थोड़ा बहुत आपका कम ज़्यादा हो रहा है, it means scale में थोड़ी सी मेजरमेंट की गड़बड़ है, ठीक है। अगर आप बिल्कुल सही से अच्छे से मेजर करोगे तो वो बिल्कुल एग्जैक्टली सेम बनेगा। देख रहे हो आप, बिल्कुल एक दूसरे को ओवरलैप कर रहे हैं। तो इससे हमें क्या पता चलता है कि अगर दो ट्रायंगल्स की थ्री कॉरेस्पॉन्डिंग साइड्स इक्वल हैं, जैसे इनकी थी, ये वाली साइड इसके इक्वल थी, ये वाली साइड इसके इक्वल है, it means they are corresponding sides, ये भी कॉरेस्पॉन्डिंग साइड्स है एंड ये वाली साइड इसके इक्वल थी। तो हम क्या देख सकते हैं कि ये दोनों ट्रायंगल्स हमेशा कॉन्ग्रुएंट होंगे। ट्रिपल एस क्राइटेरिया, हमें एंगल्स की ज़रूरत पड़ेगी ही नहीं इनको कॉन्ग्रुएंट जानने के लिए। सो दिस इज how. अब आप कैसे करोगे, इसको आपको पेस्ट करना है, बिल्कुल ऐसे ही पेस्ट करना है, कॉरेस्पॉन्डिंग साइड्स को बिल्कुल उसी पोजीशन में लगा के पेस्ट करना है। इस ट्रायंगल को आप ए बी सी नाम दे दीजिए, इस वाले ट्रायंगल को आप पी क्यू आर नाम दे दीजिए, या फिर आपकी मर्जी है। एंड जैसे मैंने साइड्स को लिखा है बिल्कुल आप भी वैसे ही साइड्स को लिखोगे। यहाँ पे लिख देना 12.9 सेंटीमीटर, 14 सेंटीमीटर, 10.3 सेंटीमीटर, ये भी 12.9 centimetre, 14 centimetre and 10.3 centimetre. So this is how what you will see कि आपको SSS criteria verify हो गया, because तीन साइड्स को जानकर आपने पता कर लिया कि दोनों ट्रायंगल्स कॉन्ग्रुएंट हैं। Now you can do the activity.